विडेवर्गी ने सुमवार को प्रदेश व देश वाष्टियों को विडेदर्श में परवकी शुपकाम नाए दी इन दौर इस्थित निवास पर मीडिया से मुखातिब हुए विडेवर्गी ने इन दौर में प्रदेश में होने वाले उप्चुनाओं को लेकर पूर्व स सीम कमलनाथ और कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा जहां उन्होंने पूर्व सीम कमलनाथ के इमर्ती देवी पर दिये गए बयान पर कहा कि वो शब्दों की दर्विद्दा में उल्जे हुए है और उनका बयान उनके मानसिक दिवालियपन को बता रहा है जबकि उनकी ही पार्टी के प्रमुक ने उन्हें शब्दों की मर्यादा का धिहान रखने की इदायत दी थी लेकिन बावजुद उसके उन्होंने माफी नहीं मांगी है जो यह दर्शाता है कि कमानलाथ कितने अहंकारी है प्रदेश के भी नेता हो ना जिस प्रकार का महिलाओं के असमान के लिए बयान दिया है प्रतियाशी इमर्ती देवी द्वारा दिये गए बयान की पार्टी जाए भाड में इस मामले को लेकर विजय वर्गी ने कहा कि पिछड़े और दलित वर्ग की वो महिला है और बहुत ज्यादा सीक्षित और पली लिखी महिला नहीं है इसे में उनके किसी भी शब्द पर में प्रतिक्रिया व्यक्त करूं ये ठीक नहीं है इधर पूर्बो मंत्रे जीतु पड़वारी के सीएम शिवरासिय चौहान के मामले में कमलनात के पेरों की धूल वाले बयान पर कैलाश विजय वर्गी ने कहा कि वो होंगे कमलनात के पेर की धूल वहीं उन्होंने कहा कि राउल गांदी यदि कॉंग्रेस का नेत्रत करेंगे तो कॉंग्रेस इतिहास के पन्नों में लिखी जाने वाली पारिटी बन जाएगी इधर मंत्री उशा ठाकूर के मदरसों में सिक्षा वाले बयान पर बीजय पी के राश्टी महासा चूने कहा कि मोदी धी के नेत्रत में हमारी सरकार सबका साथ सबका विश्वास और सबका विश्वास के दिर्ग के साथ काम कर रही है हम जब सरकारी तोर पर बयान देते हैं तो हमारे लिए पूरे देश की जनता एक समान होती है फिर वले वी वो किसी भी जाती या धर्म की हो उनके विकास की जिम्मेदारी हमारी होती है उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने बेटियों की शादियों के साथ साथ यही बेटियों का निगा हो योजना के माध्यम से गेश का सिलेंडर राम यृत अभिया गया है तो वहीं रमजान भी को दिया है पेले जीतु पटवारी ने मुख्तिमत शिवरास दिंग चुहान को काये को कमलनाथ की पेर की धूल भी नहीं हो वो हूँगे पेर की धूल जीतु पटवारी तो रहेंगे तो कांगरे सितियास की पन्नों में लिखने वाली पाड़ी कोई हमारी सरकार मोदी जी के नेत्रत में सबका साथ सबका विश्वास सबका विकास और सबका विश्वास के साथ काम कर रहें हम जब सरकार में सरकारी दोर पर जब बयान देते हैं तो हमारे लिए पूरा देश की जनता, एकुतीस करलो जनता चाहे किसी भी जाती की हो, किसी भी धर्म की हो, उसके विकास की जवाबदारी हमारे उपड़, आपने देखा होगा जितनी भी प्रधान मंद्र जी की योजना है, चाहे मुख्य मंद्र जी करने अदानी योजना हो बेटियों के अगर शादी करा ही तो उसका लिकाह करा है, यदि उज्जुला योजना के माध्यम से केस का सिलेंडर दिया, राम प्यारे भाई को दिया, तो रमजान भी को भी दिया, गरीबी को देखा वही उन्होंने कहा कि पीम आवास योजना के जरिये सब के विकास की बात होई है, उसी प्रकार मदर्सों का भी विकास हो, क्योंकि जब सिक्षा के विकास की बात होती है, तो मदर्सों का भी विकास होना चाहिए, उन्होंने पूर्व पीम अटल वियारी वाश्पही की बा सके इसलिए आधुनी करन के पक्ष में बीजेपी है और उन्होंने इन लौर में ये भी कहा कि मदर्सों में कुछ एसी गतिविद्या पाई गई है इसलिए मंत्री उशा धाकुर ने बयान दिया होगा प्रधान मंत्री आवास युजिना के बात आप करेंगे तो वहां पर भी आप देखेंगे तो सब को हिंदू मुस्लिम किसी को नहीं देखा सब के विकास के बात कि उसी प्रकार मदर्से का भी विकास हो जब आप शिक्षा के विकास की बात करते हैं तो मदर्से कोई विकास हो तो प्रदान मंतिजी ने एक बार कहा था, अडल बहरी वाजपेजी ने भी एक बार कहा था, कि हम तो चाहते हैं कि एक हाथ में कुरान और एक हाथ में कम्पुटर और लोग बढ़े हैं, तो एक सरकार की इच्छा है कि मदर्सों का आधुनी करण हो, वहां से भी पढ़कर लो पाई गई, इसने शाद मंतिजी नों बयान दिया हो गए, इधर कॉंग्रेस विदायक राहूल लोधी के वीजपी में शामिल होने पर किये गए सवाल के जवाब में, वीजपी के राश्टी महासाच्यू कैलाश वीजवर्गी ने का कि कॉंग्रेस के देश और प्रदेश क के नेतरोत पर कारिकर्ताओं को विश्वास नहीं रहा है उसके कारण ही यह परिस्थितियां पेदा हो रही है उन्हों ने का है कि इतने भी नोजवान है वो कॉंग्रेस में अपना भुश्य असुरक्षित महसुस कर रहे हैं मुही विजवरगी निया हाली ही में विहार में रहुल गांदी के बयान पर सवाल उठाते हुँ कहा कि रहुल गांदी ने सेना का अपमान किया है कॉंग्रेस में ही आपस में सामन जस्ते नहीं है और उन्होंने कहा कि बहुत सारे कॉंग्रेस के विधायक और कारकरता कॉंग्रेस में अपना भविश और सुरक्षित महसुस कर रहे हैं और इसलिए बहुत सारे लोग बीजेपी म में आना चाहते हैं इधर पूर्व सीम कमलनाथ को एजंडा भीहिन बताते हुए केलाश विदेवर्गी ने कहा कि उपचुनाओ 15 साल के विकास और 15 मां की अरजक्तक के बीद है जिसे राहुल रांदी जी का बिहार की सभा में दिया गया भाशन चीन की सेना 1000 किलो मेटर 1200 किलो मेटर अंदर खुज गई जबान मंत्री नरेनमदी जवाब तो अब इतना गेर जिम्मेदारना बयान है यह तो सेना का अपमान है वह सेनिक जो अपना परिवार छोड़कर देश की सीमा पेपने काणों के आहूत ही दे रहे हैं उनका अपमान है